जहां बीपीएससी लगातार शिक्षकों की बहाली की परीक्षा ले रही है, तो वहीं दूसरी तरफ नियोजित शिक्षक भी राजकर्मी बनने का इंतजार कर रहे हैं और अब उनका इंतजार जल्द ही खत्म होने वाला है। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. खबर नियोजित शिक्षकों से जुड़ी सामने आ रही है, जहां नियोजित शिक्षकों की परीक्षा की जिम्मेदारी एक बड़े बोर्ड के अधिकारी को दे दी गई है। आखिरकार नियोजित शिक्षकों की परीक्षा कौन लेने वाला है और किन्हें यह जिम्मा बिहार सरकार ने सौंपा है। के चार लाख नियोजित शिक्षकों की सक्षमता परीक्षा को लेकर बड़ी खबर आई है। नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने के लिए बिहार विद्यालय परीक्षा समिति यानी कि Bihar Board की ओर से सक्षमता परीक्षा ली जाएगी। शिक्षा विभाग ने बीपीएससी को इसके लिए प्राधिकृत किया था। विभाग की ओर से सोमवार को इस संबंध में आदेश भी जारी किया गया। सक्षमता पास करने वाले नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा मिल जाएगा। उन्हें परीक्षा देने का तीन बार मौका दिया जाएगा। बिहार में लगभग चार लाख नियोजित शिक्षक हैं। राज्य सरकार ने पूर्व में शिक्षक नियमावली में बदलाव करते हुए उन्हें राज्यकर्मी का दर्जा देने के लिए बीपीएससी की परीक्षा पास करने की बाध्यता रखी थी। इसका बड़े स्तर से विरोध हुआ। इसके बाद सीएम नीतीश कुमार ने ऐलान किया कि ये नियमावली को बदला जाएगा। नीतीश कैबिनेट में नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने का फैसला लिया गया। इसके तहत नियोजित शिक्षकों पर एक सामान्य सक्षमता परीक्षा देकर राज्यकर्मी बन सकेंगे। बीपीएससी टीचर के समान ही वेतन लाभ और अन्य सुविधा मिलेगी। शिक्षा विभाग ने अब सक्षमता परीक्षा लेने के लिए शिक्षा विभाग ने सक्षमता परीक्षा लेने के लिए BSEB को अधिकृत किया है। पहले बीपीएससी के जिम्मे में ये था, लेकिन अब कयास लगाया जा रहा है कि अब ये परीक्षा बीपीएससी नियुक्त एग्जाम तरह से कठिन नहीं होगा। इसमें शिक्षकों को सामान्य टेस्ट दिए जाएंगे और इसकी जांच की जाएगी क्या शिक्षक बच्चों को पढ़ाने के लायक हैं या नहीं। शिक्षा विभाग के अनुसार नियोजित शिक्षकों को सक्षमता परीक्षा देने के अधिकतम तीन मौके दिए जाएंगे, यानी कि अगर पहली बार कोई शिक्षक पास नहीं होता है तो उसे दूसरी बार देना होगा और दूसरे में भी नहीं पास होता है तो तीसरी बार अटेम्प्ट करना होगा। हालांकि तीनों अटेम्प्ट में फेल होने वाले नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा नहीं मिलेगा। बीएसपी जल्द ही इस परीक्षा के पैटर्न और तारीख की संबंधित जानकारी जो है वो घोषित करेगी। अब देखना होगा कि नियोजित शिक्षक जो लगातार राज्यकर्मी का दर्जा मांगना चाह रहे थे, राज्यकर्मी बनना चाह रहे थे, वो चार लाख नियोजित शिक्षक कितने पास होते हैं और कितने फेल होते हैं, और जो शिक्षक फेल होंगे उनके साथ बिहार शिक्षा विभाग क्या करेगा, ये अभी जानकारी इसकी नहीं निकलकर सामने आई है। खबर ये निकल कर आ रही है कि उन्हें राजकर्मी का दर्जा नहीं दिया जाएगा। और वहीं आपको बता दें कि बिहार में लगातार बीपीएससी आयोग की तरफ से शिक्षक बहाली निकाली जा रही है, बीपीएससी आयोग की तरफ से परीक्षा ली जा रही है। तो वहीं अब दूसरी तरफ नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी बनने की जो सक्षमता परीक्षा है वो BSEB लेने वाला है, ना कि बीपीएससी की तरह वो परीक्षा हार्ड होने वाली है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही।